हेलो नमस्कार विद्यार्थियों, देखिए दो हज़ार अठारह का जो पेपर था वो कंप्लीट आज हो जाएगा हमारा। Biology, CHEMISTRY एंड PHYSICS तीनों का। देखिए जो फिजिक्स एंड फिजिक्स का हमारा बाकी था तो फिजिक्स का आपको मिल जाएगा और Biology और CHEMISTRY का मैंने पहले आपको जो है यूट्यूब पर अपलोड कर दिया है। अब जो है मैं आज जो है फिजिक्स में काफ़ी न्यूमेरिकल क्वेश्चन है तो आप जो है मैं केवल क्वेश्चन रीड करूंगा, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और क्वेश्चन को जो है अच्छी तरीके से हल भी कर सकते हैं, क्योंकि आपको एक प्रैक्टिस सेट के रूप में मिल रहा है। काफ़ी विद्यार्थियों को पेपर नहीं मिला था, सभी को मैं यही कहता हूं कि आप आसानी से जो है बैठकर नोटबुक लेकर और सभी क्वेश्चन जो आसानी से हल करें। फिर मुझे कमेंट करें कि सर हमारे पैंतालीस में से फिजिक्स में जो है इतने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। और आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है डाइन अपॉन सेंटीमीटर स्क्वायर की इकाई नहीं है। अब आपको बताना है कौन सी नहीं है, दाब, प्रतिबल, विकृति या फिर यंग गुणांक। यहाँ पर जो आंसर टिक गए उनमें से कुछ आंसर गलत भी हो सकते हैं, तो इन पर जो है आप बिल, बिल्कुल भी न जाए, आप अपने जो है आंसर खुद दे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, किसी पिंड के द्रव्यमान और वाल के मापन में त्रुटियां क्रमशः टू परसेंट और थ्री परसेंट है, तब उस पिंड की गतिज ऊर्जा में अधिकतम त्रुटि क्या होगी? ग्यारह परसेंट, आठ परसेंट, वन परसेंट या फिर फाइव परसेंट। ठीक है, आप स्क्रीनशॉट लेके, मैं बार बार नहीं बोलूँगा कि आप स्क्रीनशॉट लेके जो है क्वेश्चन का आंसर दे, मैं एक बार ही बोलूँगा। आप चाहे अब मैं देखिए धीरे धीरे थोड़ा वीडियो फास्ट कर देता हूँ ताकि जो है पैंतालीस हमारे क्वेश्चन है वो जल्दी से हो जाए। थ्री जो थर्ड क्वेश्चन है यहाँ पर हमारे कि एक वस्तु एक वस्तु को h बराबर चौवालीस पॉइंट एक मीटर ऊंची मीनार से गिराया जाता है। इस वस्तु को छोड़ने के दो सेकंड बाद एक अन्य वस्तु नीचे की ओर प्रारंभिक वेग यू से फेंकी जाती है। यदि दोनों वस्तुएं एक साथ जमीन पर पहुंचती है तब यू का मान कितना होगा? तो आपको जो है इन ऑप्शंस के माध्यम से बताना है कि यू का मान आपसे कितना निकलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा फोर क्वेश्चन है जो कि इस प्रकार है कि एक गोली एक लकड़ी के ब्लॉक में तीन सेंटीमीटर तक घुसने में अपना आधा वेग खो देती है, तब यह गोली रुकने से पहले कितनी और अंदर घुस जाएगी? One centimetre, two centimetre, three centimetre या फिर वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा फाइव क्वेश्चन है जो कि इस प्रकार है कि एक प्रेक्षक को जो पूर्व दिशा की ओर गतिशील है उसे वायु उत्तर दिशा की ओर बहती हुई प्रतीत होती है। यदि वह प्रारंभिक दिशा में अपनी चाल दुगुनी कर दे तब वायु आती हुई प्रतीत होगी। तो अब जो है उसको वायु जो है वो कहाँ से, आपको जो है डायरेक्शन मैप बनाकर इस क्वेश्चन को करना है, ठीक है ना। नेक्स्ट, तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं जो ऑप्शन है वो है उत्तर से, पूर्व से, उत्तर पूर्व से या फिर उत्तर दक्षिण से। देखिए हमारी डायरेक्शन होती है फोर, और यहाँ से अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो डायरेक्शन मैप आपको जो है इस प्रकार से बनाना है, ठीक है ना। सभी को पता होगा, ठीक है, किस प्रकार से बनाता है। ये जो हमारा ये हो रहा है यहाँ पर उत्तर पूर्व है, ये हो रहा है यहाँ पर हमारा, ये जो सभी खेल है ये रीजनिंग और फिजिक्स का खेल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, एक किलो एक गेंद एक मीटर अपॉन स्क्वायर सेकंड के वेग से एक दीवार से अभिलंब से तीस डिग्री के कोण पर टकराती है और ज़ीरो पॉइंट वन सेकंड से उसी दीवार पर परावर्तित हो जाती है, तब बल का परिणाम क्या होगा? तो आपको बताना है कि बल का परिणाम क्या होगा। जो क्वेश्चंस का आने का जो आपको पैटर्न रहेगा दो हज़ार बीस में वो इसी प्रकार से रहेंगे। अब आप भी देख लो कि इसमें कितने न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे गए थे और कितने क्वेश्चन जो है थ्योरी से पूछे गए थे। आपको पता चल जाएगा कि जो ज़्यादा क्वेश्चन है वो न्यूमेरिकल क्वेश्चन आते हैं या फिर थ्योरी से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। और आपने तैयारी भी की है, अब तो आप रिवीजन कर रहे हो, तभी मैं आपको प्रैक्टिस सेट भी अवेलेबल करा रहा हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। यदि you one, you to और you three क्रमशः स्थैतिक घर्षण, गतिज घर्षण और लोटनी घर्षण के गुणांक है, तब तो है यहाँ पर जो है बताना है कि कौन सा है सबसे पहले आएगा और कौन सा जो है आपको आरोही और अवरोही क्रम के माध्यम से यहाँ पर आपको ऑप्शन जो है सही करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा आठवां कि सर्कस में एक चालक आर त्रिज्या के ऊर्ध्वाधर वृत्त में मोटरसाइकिल चला रहा है, अपने पथ के उच्चतम बिंदु पर उसकी चाल कम से कम होनी चाहिए, कितनी होनी चाहिए? तो आपको यहाँ पर ऑप्शंस के माध्यम से निकालना है कितनी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा नौवां क्वेश्चन है जो कि इस प्रकार है। आप तो एक बार जो है अब देखिए एग्जाम जो है बहुत ही नज़दीक है, पेपर को आपने ख्वाहिश थी आपकी कि सर हमें पेपर एक बार जो है दिखा दो, तो आप जो है स्क्रीनशॉट लेकर भी देख सकते हो और एक बार मेरे साथ अगर रीड कर रहे हो तो भी बहुत अच्छा, क्योंकि आपको पता चले वहाँ पर जाओ तो एकदम से ना घबराए कि इस प्रकार का पेपर कैसे आ गया, क्योंकि इसी प्रकार के क्वेश्चन जो आपको एग्जाम में भी पूछे जाएंगे। नाइनवा क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, ज़ीरो पॉइंट वन किलो की एक चकती को गेंदों के नीचे से लगातार टक्कर कर हवा में सैंतीस तैरते हुए रखा गया, प्रत्येक गेंद का द्रव्यमान zero point zero five kilo है और प्रति सेकंड दस गेंदें टकराती है। यदि टक्कर के बाद प्रत्येक गेंद उसी चाल से लौट जाती है तब गेंदों की चाल क्या होगी? ठीक है, तो ये भी एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है जो कि आप सोल्व करना, ठीक है। नेक्स्ट, एम द्रव्यमान की एक गेंद एक फर्श पर ऊंचाई से गिराई जाती है, ठीक है ना, एच ऊंचाई से गिराई जाती है। गेंद फर्श से कई बार टकराती और उछलती है, प्रत्यावस्था गुणांक ई है, अतः गेंद रुक जाती है, ठीक है। यदि P बराबर m under root two G H जो है तो फर्श को जो है स्थानांतरित कुल संवेग, जो फर्श का स्थानांतरित संवेग पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है संवेग बताना है कितना रहेगा, तो आप स्क्रीनशॉट ले लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, एक सौ ग्राम के कण की स्थिति जो है ये बताई गई है सेंटीमीटर और वेग बताया गया है सेंटीमीटर अपॉन सेकंड। मूल बिंदु के सापेक्ष इस कण का कोणीय संवेग ज्ञात करो, ठीक है। तो ये भी एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, आप इसका जो है संवेग जो है P ज्ञात कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप इसके जो ऑप्शन है वो आसानी से देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, एक गोले के प्रत्येक जो है व्यास जो है टू ए और द्रव्यमान m है, बी भुजा वाले एक वर्ग के चार कोनों पर रखे हुए हैं, एक अक्ष इस वर्ग की एक भुजा से गुजर रही है, निकाय का इस अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करो, ठीक है। तो आपको इस क्वेश्चन में जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना, आप जो ऑप्शन ऑप्शन की जो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, तीन द्रव्यमान प्रत्येक एम एल भुजा वाली एक समबाहु त्रिभुज के तीन शीर्षों पर रखे हुए हैं, एक चौथा द्रव्यमान एम एक भुजा के मध्य बिंदु पर रखा हुआ है, तब इसे चौथे द्रव्यमान पर जो परिणा परिणामी गुरुत्वाकर्षण बल है वो कितना होगा, ठीक है। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, एम द्रव्यमान एम द्रव्यमान का एक उपग्रह आर त्रिज्या की पृथ्वी की सतह से एक्स ऊंचाई पर परिक्रमा कर रहा है, पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण जी है, तब उपग्रह की कक्षीय चाल कितनी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पी घनत्व के तेल की एक बूंद जो है दूसरे द्रव में आधी डूबी हुई और तैर रही है, यदि द्रव का पृष्ठ तनाव टी है तो बूंद की त्रिज्या क्या होगी। परम ताप टी एक ग्राम मोल आदर्श गैस की मध्य गतिज ऊर्जा का मान कितना होगा, आपको बताना है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, वायु की कुछ मात्रा तीन सौ के ताप पर वायुमंडलीय दाब पर अचानक से संपीड़ित की जाती है, जिससे उसका आयतन प्रारंभिक आयतन का आधा रह जाता है। अंतिम तापमान ज्ञात करो।
नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी बड़ा है तो आप जो इसकी भी जो है स्क्रीनशॉट ले लो आसानी से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्ष के अनुदिश एक कण चार सेंटीमीटर आयाम और एक पॉइंट दो सेकंड आवर्तकाल के सरल आवर्त गति कर रहा है। इस कण की स्थिति जो है अक्ष बराबर दो सेंटीमीटर और एक्स बराबर चार सेंटीमीटर तक जाने और वापस आने से लिया गया न्यूनतम समय कितना होगा, ठीक है। एक समान पृष्ठ घनत्व वाले एक गोलीय कोश के अंदर विद्युत क्षेत्र का मान कितना होता है, तो शून्य होता है, ठीक है ना। एक समान पृष्ठ यानी कोई मान लो कि ये जो विद्युत क्षेत्र है और इसमें एक समान जो है गोलीय कोश के अंदर विद्युत क्षेत्र समान है, तो इसका जो है जो आंतरिक जो विद्युत क्षेत्र है वो शून्य होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन का भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो आसानी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, और ये जो सभी क्वेश्चन है ये आपको जो है टेलीग्राम जो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है वहाँ से जो है आपको जो है पी डी एफ भी इनकी मिल जाएगी, तो जो है वहाँ से भी आप जो आसानी से देख सकते हो। पच्चीस का आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा और ये है इसके जो ऑप्शन देख सकते हो आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीस, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। सत्ताईस क्वेश्चन का भी स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, आपको हल करने होंगे इनको सभी को, ठीक है ना। मैं भी आपको आंसर बता दूंगा तो क्या होगा, लेकिन आप खुद इनको सोल्व करो, क्योंकि RPVT दो हज़ार बीस में भी इसी प्रकार के क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एक स्प्रिंग जो है जिसकी एक सिरे हल्का बाहर लटकाया गया है में स्थिर विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तब स्प्रिंग जो है वो फैल जाएगी, संकुचित हो जाएगी या फिर संकुचित होकर फिर फैलेगी या फिर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। स्क्रीनशॉट ले लो आसानी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, एक सीधा तार, एक सीधा तार जिसमें धारा आई बह रही है एक वृत्त के आकार में मोड़ दिया जाता है। यदि एम के एस मात्रक पद्धति में इससे संबंधित चुंबकीय आघूर्ण एम है तब जो है इसकी तार की लंबाई कितनी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये जो है आपको इसका पूरा भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ले लिया होगा शायद आपने स्क्रीनशॉट। नेक्स्ट है यहाँ पर हमारा थर्टी फाइव क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट जो है वीडियो को स्टॉप करके आसानी से ले सकते हो, चलते वीडियो में मत लेना। देखिए अब आया हमारा थ्योरी का क्वेश्चन कि परावर्तन ग्रेटिंग में पारदर्शी एवं अपारदर्शी भाग में समान चौड़ाई के हो तो अनुपस्थित वर्णक्रम की कोटि क्या होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो क्वेश्चंस की। इनकी जो है आपको जो है पीडीएफ भी जो है Telegram link पर मिल जाएगी, ठीक है ना। Telegram link पर टेंशन मत लो, एग्जाम से पहले आपको टेलीग्राम जो है ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर लिंक है, वहाँ से मैं पूरा पेपर डाल दूंगा, सभी प्रीवियस क्वेश्चन डाल दूंगा, सभी प्रीवियस ईयर के डाल दूंगा, तो वहाँ से भी आप आसानी से देख सकते हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना।